कहते हैं कि लोहे का अगर आप इस्तेमाल नहीं करेंगे तो उसमें जंग लगना स्वाभाविक है, उसमें जंग लग जाता है। कुछ कुछ ऐसी स्थिति तेज़ गेंदबाज एस Sreesanth की भी है। लंबे समय तक वो cricket से दूर रहे हैं, अब वो विचार प्रकट करने लगे हैं। बहुत जल्दी उनका बैन खत्म होने वाला है और जो उनके विचार हैं वो बिल्कुल किसी जंग लगने से कम नहीं है, क्योंकि उनके विचार बहुत ही अव्यवहारिक हैं। उन्होंने एक भविष्यवाणी की है और भविष्यवाणी सुनेंगे तो आपको भी ताजुब होगा। उन्होंने भविष्यवाणी की है कि वनडे cricket में ट्रिपल सेंचुरी लग सकती है और, और अगर लग, लगाने वाले कोई खिलाड़ी कोई और नहीं, Virat Kohli लगा सकते हैं या KL Rahul लगा सकते हैं, या तीसरा कोई और अगर कोई खिलाड़ी अगर लगा सकता है तो वो है Ben Stokes. अब सवाल उठता है कि ना तो उन्होंने Rohit Sharma का नाम लिया जो दो रन तक पहुंच चुके हैं वर्ल्ड cricket के सबसे बड़े स्कोर तक वनडे cricket के, ना वो Fakhr Zaman का नाम ले नाम ले रहे हैं जो कि करंट प्लेयरों में खेल रहे हैं अभी, लेकिन अनिश्चितताएं हैं उनके उनके खेलने को लेकर। टीम में ही जगह बना लें पाकिस्तान टीम की तो ही वो बहुत बड़ी बात है। और तीसरे खिलाड़ी गप्टिल हैं, गप्टिल का भी नाम उन्होंने लिया नहीं लिया। ये तीनों ऐसे खिलाड़ी हैं जो कम से कम वनडे cricket में डबल सेंचुरी तो बना ही चुके हैं, बाकी सब खिलाड़ी तो वो रिटायरमेंट ले चुके हैं, चाहे सचिन हो चाहे गेल। गेल भी खेलते हैं, कई बार नहीं खेलते हैं, लेकिन बहुत अनिश्चितता है कि बादल उन पर साफ तौर पर दिखाई देते हैं। सहवाग cricket छोड़ चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में कुल मिलाकर अगर जिस खिलाड़ी ने कभी अपने करियर में सवा सौ रन नहीं बनाए वनडे cricket में और उसको आप ट्रिपल सेंचुरी की अगर बात करें, ये तो वो बात हो गई कि आप आठवीं क्लास के बच्चे को कहो कि दसवीं का की परीक्षा पास कर ले, और दसवीं के बच्चे को कहो कि वो बारहवीं की परीक्षा पास कर ले, और बारहवीं का बच्चा जो है वो ग्रेजुएशन की परीक्षा पास कर ले। आपको स्टेप दर स्टेप चढ़ना पड़ेगा ना। आप सेंचुरी के बाद आप डबल सेंचुरी सोचते हो, सेंचुरी के बाद ट्रिपल सेंचुरी तो नहीं सोचते। Sreesanth कुछ ऐसे ही सोचते हैं। अब सवाल उठता है कि अगर ये तीन खिलाड़ी, अगर हम इनका वो करियर ग्राफ देखें तो Ben Stokes से ने अपने करियर में जो उनका सर्वाधिक स्कोर है वो है 102 रन नॉट आउट, जो जो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाए थे बर्मिंघम में। और उसके अलावा अगर हम Virat Kohli का देखें, एक सौ तिरासी रन ज़रूर बनाए हैं उन्होंने, एक सौ तिरासी रन की पारी खेली थी ढाका में पाकिस्तान के खिलाफ, उनमें बहुत बड़ा हुनर भी है, सब कुछ बातें ठीक हैं। और तीसरा खिलाड़ी है KL Rahul, जिनका सर्वाधिक स्कोर है 112 रन जो न्यूजीलैंड के खिलाफ पिछले दिनों सीरीज में उन्होंने बनाए थे। लेकिन अब सवाल है कि आपको सबसे पहले तो ऐसा खिलाड़ी चुनना होगा इस 300 रन जो वनडे cricket में बना सके अकेले अपने दम पर, जो ओपनिंग करता हो, जिसको कम से कम पूरे 50 ओवर खेलने को मिलते हों। अब Ben Stokes पांचवें नंबर के बल्लेबाज हैं, आधा मैच तो ख़त्म ही हो जाता है आमतौर पर, 25 ओवर निकल जाते हैं या 20 ओवर निकल जाते हैं जब वो बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं, या कई बार तो उनको पांचवें से भी नीचे के स्थान पर भेजा जाता है, छठे या सातवें नंबर पर भी उनको भेजा गया है।
वहीं KL Rahul, जिन्हें पांचवां स्थान उनका पक्का कर दिया गया है कि भाई वो मिडिल ऑर्डर में आकर बहुत अच्छी स्थिति में टीम को पहुंचाने के लिए एक अच्छे फिनिशर साबित हो सकते हैं, और ये काम उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको अंजाम भी दिया था न्यूजीलैंड में, खासकर टी ट्वेंटी cricket में, वनडे, और कुल मिलाकर वो एक अच्छी संभावना हो सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी होगा कि उनसे ओपनिंग कराई जाए, तभी आप सोच सकते हैं उनसे बहुत लंबी पारी के बारे में। और Virat Kohli Virat Kohli भी कोई ओपनर नहीं है, ठीक है, जल्दी बल्लेबाजी करने आते हैं वाइट बॉल cricket में, लेकिन इनसे आप थोड़ी बहुत उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि Virat Kohli लेकिन समय की नज़ाकत को देखते हुए, परिस्थितियों को देखते हुए खेलते हैं, उनके लिए रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखते। ऐसी स्थिति में Virat Kohli कोई रनों के पीछे भागते हुए दिखाई दें, ट्रिपल सेंचुरी बनाएं, इसकी संभावना थोड़ी सी कम लगती है। मुझे लगता है कि अगर इसके लिए अगर चुना जाए उपयुक्त व्यक्ति, तो मैं, मेरी नज़र में चार खिलाड़ी हो सकते हैं। एक डेविड वार्नर, जिन्होंने 160 से लेकर 180 रन की एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बहुत सी पारियां खेली हैं और लगातार कंसिस्टेंटली बड़े स्कोर करते रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है वो ओपनर भी हैं, उनको पूरे 50 ओवर भी खेलने को मिलते हैं। उसके बाद Chril Gayle और एबी डिविलियर्स, इनको अगर अपनी राष्ट्रीय टीम में खेलने का अवसर मिलता है तो ये एक, ये कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो किसी भी समय मैच का पासा पलट सकते हैं, क्योंकि आपको ना सिर्फ 300 रन बनाने के लिए एक ओपनर आपको होना चाहिए टीम का, बल्कि आपको एक अच्छा स्ट्राइक रेट मेंटेन करने वाला प्लेयर भी होना चाहिए। इन दोनों के स्ट्राइक रेट जो हैं बहुत ही ज़बरदस्त रहे हैं, और खासकर Chril Gayle तो अगर टी ट्वेंटी के cricket में 175 रन बना सकते हैं तो 300 रन बनाना नामुमकिन उनके लिए बिल्कुल नहीं है। लेकिन इसके लिए उनको मौका मिले, स्ट्राइक रेट मेंटेन करके रखें, ओपन कर, करते रहें, ओपन वो करते ही हैं, और ए बी डिविलियर्स भी बहुत शीर्ष क्रम में भी खेलते रहे हैं। तो वो ये तीन क्रिकेटर तो हैं ही। और अगर भारतीय खिलाड़ियों में बात करें तो मुझे Virat Kohli से ज़्यादा Rohit Sharma इस काम के लिए ज़्यादा उपयुक्त लगते हैं, जो दो सौ चौंसठ रन खिलाड़ी बना सकता है और लगातार पारी की शुरुआत करता है, और यदि वो शुरू के ओवरों में जो टिकने टिकने में कुछ समय लेते हैं, उसको भी अगर वो स्ट्राइक रेट में, अच्छे स्ट्राइक रेट में तब्दील कर दें, तो उनके लिए 300 रन बनाना नामुमकिन नहीं है। बहुत मुश्किल काम है, चुनौतीपूर्ण है इन सभी खिलाड़ियों के लिए, लेकिन नामुमकिन बिल्कुल नहीं है। कम से कम मैं समझता हूं कि ये चार खिलाड़ी विराट, KL Rahul और Ben Stokes की तुलना में कहीं बेहतर विकल्प हो सकते हैं। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय से हमें ज़रूर अवगत कराएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब भी करें।